नमस्कार दोस्तों, welcome to my channel. आज थोड़ा हम लोग बातचीत करेंगे स्टूडियो के बारे में, स्टूडियो मॉनिटर्स के बारे में बातचीत करेंगे, क्योंकि इसका रिक्वायरमेंट थोड़ा आया था हमारा पास, उसके बारे में हम लोग थोड़ा सा बातचीत देख लेंगे। क्योंकि स्टूडियो मॉनिटर अगर ठीक नहीं होगा तो हम लोग ठीक से बैलेंस नहीं कर पाएंगे, ठीक है, बैलेंस नहीं कर पाएंगे। उसके बाद और भी बहुत सारा कुछ होता है, जैसे कि अगर हम लोग किसी के ऊपर फ्रीक्वेंसी डाल रहे हैं, मतलब कोई फ्रीक्वेंसी बढ़ा रहा है, नहीं तो कोई किसी कोई फ्रीक्वेंसी को कम कर रहा है, तो ये दो जो पॉइंट होता है तो ठीक से रिस्पॉन्स हम लोगों को मिलता नहीं है। तो स्टूडियो मॉनिटर क्या होना चाहिए और स्टूडियो मॉनिटर क्या देखना चाहिए, किसका बेसिस में हम लोग थोड़ा सा स्टूडियो मॉनिटर जजमेंट करेंगे। तो पहले ही हम बोल दे रहे हैं, बेसिकली स्टूडियो मॉनिटर हम लोग जजमेंट ऐसे ही करेंगे एज पर आवर बजट, ठीक है। पहले क्योंकि वो स्टूडियो मॉनिटर बहुत सारा होता है तो उसका हिसाब से हम लोगों हम लोगों का जो बजट होगा तो बजट के हिसाब से हम लोग स्टूडियो मॉनिटर करेंगे। मगर क्या क्या चीज़ हम लोगों को देखना चाहिए, तो देखिए सबसे अच्छा जो फ्रीक्वेंसी रेंज होता है तो वो आ, हम जो स्टडी करके देखा है पर्टिकुलरली 40 हर्ट्ज 40 हर्ट्ज टू 20,000, मतलब हम लोग 20K बोल सकते हैं। तो ये जो रेंज होता है, ये रेंज के अंदर ही जितना सारा स्टूडियो मॉनिटर, जितना लो रेंज का आप लोगों को स्टूडियो मॉनिटर मिलेगा तो उतना ही प्राइस हाई होता जाएगा। हम 40 का लो नहीं बोल रहे, 40 हर्ट्ज का जो अगर फ्रीक्वेंसी रेंज में अगर कोई स्टूडियो मॉनिटर ले, लेने के लिए आप लोग प्लानिंग कर रहे हो तो इसका प्राइस थोड़ा ज़्यादा हो जाएगा। और हम लोग थोड़ा सा तीन पार्ट में हम लोग स्टूडियो मॉनिटर को डिवाइडेड कर देते हैं। एक है ऊफर सेक्शन, मतलब जो लो फ्रीक्वेंसी को एब्जॉर्ब करता है, ठीक है। दो, दो नंबर पार्ट जो है, एक होता है ये इसका स्पीकर साइज 8 इंच होता है, लगभग 8 इंच का ही होता है। तो ये मिडिल पार्ट को देखता है, जैसे कि थोड़ा सा लो देखता है और थोड़ा सा मिड फ्रीक्वेंसी को भी देखता है। और एक होता है 5 इंच का स्पीकर होता है, जो आ, स्पीकर साइज के बारे में हम बोल रहे हैं, 5 इंच का बोल रहे हैं। तो ये तीनों अलग अलग टाइप का होता है, ये 12 इंच का भी होता है, तीनों अलग अलग टाइप का स्पीकर रेंज होता है। तो इसीलिए मोस्ट प्रोफेशनल स्टूडियो में तीन टाइप का स्पीकर रहता है, मगर हम लोगों को उतना बजट नहीं है, उतना बजट में हम लोग जाना नहीं चाहते हैं और इंफ्रास्ट्रक्चर भी ऐसा नहीं है। इसीलिए हम लोगों को चाहिए ऐसा टाइप का स्पीकर जिसमें रिस्पॉन्स अच्छा लगे, मतलब जिसमें रिस्पॉन्स अच्छा हम लोगों को मिलेगा और ठीक से चलेगा। तो इसके ऊपर अगर हम लोग बातचीत करेंगे तो उसमें और भी दो तीन पॉइंट है जो पॉइंट बोलना चाहिए। बेसिकली देखिए, अगर स्टूडियो मॉनिटर हम लोग ले लिया है, स्टूडियो मॉनिटर जब भी हम लोग लेंगे तो उसका हिसाब से हम लोगों का जो रूम एकोस्टिक्स ये भी डिपेंड करता है मॉनिटर का साउंड कैसे आप लोगों को, मतलब ये ये साइड में आप लोग एक मॉनिटर दो मॉनिटर, ठीक है, इसका मिडिल में गैप होना चाहिए, 5 फीट का गैप होना चाहिए मिनिमम।
ठीक है, फाइव फीट का गैप होना चाहिए। और अगर हम लोग बैठने का जगह अगर इसको रखें तो ये रिस्पॉन्स हम लोगों को होता है बेसिकली। तो अगर ये जो हम लोगों का रूम है ये अगर एकॉस्टिक नहीं है तो Studio Monitor का रिस्पॉन्स उतना अच्छा नहीं मिलेगा। एकॉस्टिक होना चाहिए क्योंकि एकॉस्टिक भी इसका साथ जुड़ा हुआ है। ठीक से एकॉस्टिक नहीं बनेगा तो Studio Monitor का क्वालिटी, जो क्वालिटी आप लोग चाह रहे हो वो क्वालिटी मिलेगा नहीं। ठीक है, दो नंबर पॉइंट क्या है ना, ये जो मॉनिटर जो होता है ना, इस फ्लैट मॉनिटर होता है। फ्लैट, फ्लैट मतलब इसमें जो फ्रीक्वेंसी, जैसे कि हम लोगों के पास एक कंडेंसर माइक्रोफोन है, ओके, कंडेंसर माइक्रोफोन भी जब आप लोग खरीदोगे तो उसमें भी एक फ्रीक्वेंसी रेंज आप लोगों को बोल, बोल दिया जाएगा। जैसे कि a response twelve hertz to twenty thousand hertz kilo hertz, ये जो रेंज है, मतलब हम लोग जब गाना गा रहा है तो हम लोगों का वोकल का जो फ्रीक्वेंसी रेंज है, नहीं तो कोई इंस्ट्रूमेंट हो सकता है, कोई आ, दूसरा कोई इंस्ट्रूमेंट भी हो सकता है, वोकल भी हो सकता है, कोरस हो सकता है, बहुत सारा साउंड्स होता हो सकता है। तो साउंड्स का एब्जॉर्प्शन, जैसे कि जो साउंड ओरिजिनली होना चाहिए, जैसे कि हम गाना गा रहे हैं तो हम गाना गाने का टाइम पर हमारा जो गाना आप लोग अभी सुन रहे हो हेडफोन में, तो वो फ्लैट रेंज में विदाउट एनी इफेक्ट वैसे ही आप लोगों को स्पीकर में सुनना चाहिए, वैसे ही होना चाहिए। तो इसीलिए ये डिपेंड करता है, मतलब एक स्टूडियो एकॉस्टिक का ऊपर डिपेंड करता है, जिसका पास एकॉस्टिक नहीं है तो उसको ऐसा करके एडजस्ट करना चाहिए स्पीकर को, और इस टाइप का स्पीकर लेना चाहिए जिसमें जो वोकल गाना गा रहा है without any effect same as उस टाइप का ही साउंड सुनाई दे रहा है। तो इसके लिए क्या करना पड़ता है, इसके लिए एक ट्यूटोरियल हम देंगे, इसके लिए कैलिब्रेशन करना पड़ता है। तो कैलिब्रेशन पार्ट हम लोग दूसरा पार्ट में जाएंगे क्योंकि वो एकदम प्रोफेशनल स्टूडियो के लिए ही है। एज पर माई सजेशन, अगर आप लोग कोई स्पीकर खरीदने के लिए जाओगे तो पहला देखना है उसका फ्रीक्वेंसी रेंज क्या है। तो जो हम बोला है जैसे कि 40 हर्ट्ज टू 20,000, ठीक है, तो ये रेंज जो है हम लोग थोड़ा सा एक बार देख लेंगे। जैसे कि हम इसको खुला है बजाओ डॉट कॉम का, कोई भी कोई भी साइट खोल सकते हो, प्रॉब्लम नहीं है। अभी हम लोग हम लोगों का जो प्राइसिंग, मतलब जो प्राइस हम लोग इसमें इन्वेस्ट करना चाहते हैं, जैसे कि अगर हमारा बजट है थर्टी थाउजेंड, ठीक है, तो पहले ही हम बोल दिया है इस पर आवर बजट, उसके हिसाब से हम लोग स्पीकर देखेंगे। तो पहले हम लोग देखना चाहते हैं, ठीक है, अगर थर्टी थाउजेंड बजट है हम इसको खोल रहे हैं, ये वाला स्पीकर को हम खोल रहे हैं, प्रीसोनस के स्पीकर है। तो इसमें पहले देखना चाहिए क्या, नहीं इसके स्पेसिफिकेशन देखना चाहिए। तो इसमें स्पेसिफिकेशन क्या है, नहीं इसका फ्रीक्वेंसी रेंज क्या है। तो इनपुट बोला है ये स्पीकर टाइप बोला है, टोटल पावर बोला है, आ, उसके बाद ट्विटर साइज बोला है, ऊपर साइज बोला है, ठीक है। मगर स्पेसिफिकेशन और भी अच्छा करके हम लोगों को देखना चाहिए। इसका रिव्यू देखने से नहीं, पूरा स्पेसिफिकेशन देखना पड़ेगा। डिस्क्रिप्शन में अगर जाओगे, आ, हाँ देखिए इसमें क्या बोल रहा है, एट्टी हर्ट्ज टू हंड्रेड हर्ट्ज इसका, इसका बोल रहा है हाई पास फिल्टर दिया हुआ है, मगर स्पीकर का पूरा रेंज हम लोगों को जानना चाहिए। तो देखिए फ्रीक्वेंसी रिस्पॉन्स ये वाला देखना चाहिए। ये वाला क्या है, 48 हर्ट्ज टू 20,000। ये अगर सही है तो ठीक है, स्पीकर अच्छा है। 30,000 का बजट में स्पीकर 48 हर्ट्ज अगर दे पा रहा है तो ये बहुत अच्छा स्पीकर है, अच्छा है। इससे भी अगर लो पावर, लो फ्रीक्वेंसी में जाओगे, मतलब लो फ्रीक्वेंसी अगर कम में जाओगे, जैसे कि 40 हर्ट्ज में अगर जाओगे तो उसका प्राइस थोड़ा बढ़ जाएगा, वो 30,000 में आएगा नहीं। तो लो फ्रीक्वेंसी में जाने का एक ही कारण है, जैसे कि हम लोग जब बस गिटार को, बेस गिटार को जब हम लोग आ, काम करते हैं तो बेस गिटार का नहीं तो कुछ सब ऊपर का काम करते हैं, जो सब ऊपर का रिस्पॉन्स हम लोगों को पता नहीं लगता है। एक्चुअली जब हम लोग रेंडर करके दे देते हैं, मतलब मिक्स बना के जब हम लोग एम पी थ्री दे देते हैं, तब हम लोगों को पता लगता है नहीं ये तो गाड़ी में तो जब सब ऊपर में बूमिंग हो रहा है तो फट जा रहा है साउंड, और फट तो जा रहा ही है, जा, जा ही रहा है, उसका साथ साथ क्या है उसका गाना का भी ख़राब कर रहा है। तो इसीलिए लो फ्रीक्वेंसी एक हाई रेंज का मतलब लो फ्रीक्वेंसी जितना सारा है वो लो फ्रीक्वेंसी का पावर थोड़ा ज़्यादा होता है, मतलब बिलो हंड्रेड हर्ट्ज का जो फ्रीक्वेंसी होता है, जैसे कि हंड्रेड टू इधर हम लोग ट्वेंटी में चला आता है, ठीक है। तो ये जो जगह का फ्रीक्वेंसी होता है इसमें पावर थोड़ा ज़्यादा होता है as per the high frequency, मतलब हाई फ्रीक्वेंसी पावर अगर इतना होगा तो इसका पावर थोड़ा सा बढ़ाने से ये बूमिंग ज़्यादा करेगा। तो इसीलिए क्या है, लो फ्रीक्वेंसी में एडजस्ट करना बहुत ही मुश्किल मुश्किल बात हो, मुश्किल काम हो जाता है। तो इस इसका कारण से ही जितना लो फ्रीक्वेंसी आप, आप लोग सुन पाओगे तो वही उसका हिसाब से लो फ्रीक्वेंसी का स्पीकर लेना चाहिए। लो फ्रीक्वेंसी काम करता है, लो फ्रीक्वेंसी रिस्पॉन्स करता है, इस टाइप का स्पीकर लेना चाहिए, ठीक है। हम लोग दूसरा स्पीकर में चला जाते हैं, जैसे कि हम लोग एडम में चला जाते हैं, ठीक है। Thirty nine thousand nine ninety nine Adam में जाते हैं। इसका फ्रीक्वेंसी रेंज हम लोग थोड़ा सा एक बार देख लेते हैं। आ, इसमें फ्रीक्वेंसी रेंज इसका इधर ही दिया हुआ होगा, थोड़ा सा देखना पड़ेगा इसका। देखिए इसका साइज बोला, बोला है एट, एट इंच बोला है, आ, मतलब इसका जो स्पीकर का जो साइज है वो पर्टिकुलर बोला है, और उसका साथ साथ स्पेसिफिकेशन में कुछ दे, नहीं दे रहा है। एक्चुअली कस्टमर रिव्यू से इससे भी ज़्यादा है। आप लोगों को स्पेसिफिक देखिए फ्रीक्वेंसी रेंज क्या बोल रहा है, 33 हर्ट्ज टू 25। देखिए आप लोग ये बोल सकते हो, ये वाला जो है 33 हर्ट्ज 25 किलो हर्ट्ज, इसका देने का मतलब क्या है, 33 हर्ट्ज हम लोग सुन लेंगे कुछ टाइम के लिए, मतलब ज़्यादा टाइम अगर सुनेंगे तो हम लोगों का वोमिटिंग टेंडेंसी आ जाएगा, मतलब लगेगा जैसे कि शरीर में कुछ प्रॉब्लम कर रहा है। और 25,000 ये तो हम लोग सुन ही नहीं पाएंगे, क्योंकि इतना हाई फ्रीक्वेंसी है शीशा टूट जाएगा। तो ये इसका देने का फ़ायदा क्या है, ये तो एक क्वेश्चन होता है। तो इसमें आ, हमारा स्टडी के हिसाब से हम इसको बोल सकते हैं, जैसे कि ऐसा ऐसा साउंड जनरेट होता है जो साउंड हम लोगों को कान में नहीं आता है, मगर वो दो टाइप का साउंड होता है, एक अच्छा वाला साउंड होता है, एक ख़राब साउंड होता है। तो इसको हम न्यू कर लेते हैं, इसको रखते हैं, इसको रख के हम लोग न्यू करते हैं। देखिए ये, ये जो ये जो रेंज दिया है, मान लीजिए हम लोग एक अरेंजमेंट कर रहे हैं, जो अरेंजमेंट में चार ट्रैक बज रहा है, ठीक है, इसमें वोकल है, इसमें कोई परकशन है, एक साथ मिक्स कर दिया है, इसमें कोई अलग अलग करके है। तो इसमें जो हम लोग अभी सुन पा रहे हैं, मतलब एक ह्यूमन रेंज होता है 20 हर्ट्ज टू 20,000, 20 के। हम लोग 20 हर्ट्ज सुन नहीं पाएंगे ज़्यादातर, मतलब एक मिनट अगर सुनेंगे तो हम लोगों को वॉमिटिंग, मतलब हम लोग कान में रिस्पॉन्स कर सकते हैं आफ्टर 60 हर्ट्ज, आफ्टर 80 हर्ट्ज, ये ठीक है, कान में आप लोगों को अच्छा लगेगा, मगर ज़्यादातर 20 हर्ट्ज अगर हम लोग सुनेंगे तो उसमें हम लोगों को दिक्कत हो जाएगा, मतलब शरीर में थोड़ा प्रॉब्लम हो जाएगा, प्रॉब्लम फील करोगे एक्चुअली। तो 20 के ये भी हम लोग सुन नहीं पाएंगे, शीशा टूट जाएगा। तो इसका जो रेंज दिया हुआ है ये 25 दिया है और इसमें 33 दिया है। तो ऐसा कुछ रेंज होता है, ऐसा कुछ फ्रीक्वेंसीज जनरेट होता है जो हम लोगों को कान में पकड़ नहीं होता, मतलब कान में आते नहीं है और हम लोग सुन नहीं पाते। मगर वो दो टाइप का फ्रीक्वेंसीज होता है, एक होता है बैड फ्रीक्वेंसीज और एक होता है गुड फ्रीक्वेंसीज। तो एक गुड फ्रीक्वेंसीज का अंदर भी 20 हर्ट्ज हो सकता है और ये बैड फ्रीक्वेंसीज का अंदर भी 20 हर्ट्ज हो सकता है। नॉर्मली गुड फ्रीक्वेंसी क्या करता है, दूसरा जो फ्रीक्वेंसी वो फ्रीक्वेंसी को थोड़ा सा डेवलप करता है, थोड़ा सा अच्छा करता है, ठीक है। क्योंकि जब स्टूडियो में कोई काम होता है ना, मान लीजिए हम थोड़ा सा पॉइंट को थोड़ा डाइवर्ट कर रहा है क्योंकि ये बोलना ज़रूरी है, क्रॉस ओवर पॉइंट बोलना ज़रूरी है, क्योंकि ये हम लोगों का स्टूडियो है, ठीक है, ये हम लोगों का फ्लोर बोल सकते हो। इसका बाद हम लोगों का कंट्रोल, ये, ये कंट्रोल रूम है, ये फ्लोर है। तो फ्लोर में सभी ने हेडफोन पहन के बजा रहा है, ये आदमी लोग बजा रहा है, ठीक है। तो अभी क्या है, इससे ये, ये अगर तबला होगा, ये ढोलक होगा, ये मान लीजिए दूसरा कोई इंस्ट्रूमेंट है, गिटार है, इसमें परकशन कुछ है, इसमें कुछ अलग से है, सब मैनुअल हो रहा है, सब माइक्रोफोन से रिकॉर्डिंग हो रहा है। तो ये फ्रीक्वेंसीज क्या होता है, घर में ऐसा ऐसा करके क्रॉस ओवर करता है, मतलब इसका फ्रीक्वेंसी इधर इधर से जाता है, नहीं तो उधर चला जाता है, इसका फ्रीक्वेंसी इधर से जाता है, इधर चला आता है, उसके बाद इधर जाता है, ऐसा ऐसा करके क्रॉसओवर हो जाता है। ये जो क्रॉसओवर जो पॉइंट होता है ना, ये क्रॉसओवर क्या होता है, काट देता है। बेसिकली कोई फ्रीक्वेंसी एक मूव कर रहा है, माइक्रोफोन थ्रू जा रहा है, मतलब तबला बजा रहा है, तबला का बगल में माइक्रोफोन रहता है तो माइक्रोफोन से वो रिकॉर्ड हो जाता है। तो उसका मतलब वो माइक्रोफोन टू तबला का जो गैप होता है, ये हम लोगों का तबला है, ये तबला है, इधर माइक्रोफोन लगा हुआ है, तो ये गैप के बारे में हम बोल रहे हैं। ये पर्टिकुलर गैप के अंदर कोई फ्रीक्वेंसी काट देगा, दूसरा कोई हाई फ्रीक्वेंसी आके काट देगा, तो क्या होगा, प्रॉपरली जो फ्रीक्वेंसी तबला होना चाहिए वो नहीं रिकॉर्ड हुआ है, ठीक है। तो इसके लिए कुछ गुड फ्रीक्वेंसीज काम करता है, उसका एक पॉजिटिवली मतलब आ, जैसे कि एक एग्जांपल हम दे सकते हैं, मान लीजिए थर्टी हर्ट्ज नहीं तो ट्वेंटी हर्ट्ज कोई एक फ्रीक्वेंसी, ये पर्टिकुलर 180 हर्ट्ज को और भी बोल्ड बनाते हैं, और भी पॉजिटिव बनाते हैं, और भी अच्छा बनाते हैं, तो ये पॉजिटिव फ्रीक्वेंसी होगा, मतलब ये एक गुड फ्रीक्वेंसी हम लोग बोल सकते हैं, ठीक है। और बैड फ्रीक्वेंसीज क्या है वो तो हम लोग जब मेजरमेंट करेंगे वो देखेंगे, जैसे कि ये फ्रीक्वेंसीज क्योंकि हम मेजरमेंट करके दिखाएंगे, जिसको कैलिब्रेशन हम लोग बोलते हैं, सभी ने ये कर सकते हो। जैसे कि आप लोगों का रूम में कितना फ्रीक्वेंसी रेंज, मतलब कितना रिस्पॉन्स हो रहा है और कितना नॉइज़ है, ये एक वीडियो में देंगे हम, तो उस उस टाइम में हम लोग बातचीत करेंगे। तो नॉर्मली ये जो फ्रीक्वेंसी हार्ट्ज है बहुत ही अच्छा है, इसीलिए इसका प्राइस थोड़ा ज़्यादा है। अभी हम लोगों का बजट थोड़ा सा थोड़ा सा कम बजट में चला जाता है। अभी चलिए हम लोग सेवनटीन थाउजेंड बजट में कुछ खरीदना चाहते हैं, कोई भी ब्रांड, ये यामाहा का एच एस फाइव है, अच्छा है, मगर इसका फ्रीक्वेंसी रेंज जानना चाहिए। तो हर टाइम ये देखना चाहिए कितना फ्रीक्वेंसी हम लोग ये हैंडल कर पाते हैं। 54 हर्ट्ज टू 30,000, देखिए लो फ्रीक्वेंसी कम है और इसमें हम आप लोगों को 14 हर्ट्ज कम हो जाएगा, मतलब हम बोला है क्या 40 टू ट्वेंटी ट्वेंटी थाउजेंड, ये है स्टैंडर्ड फ्रीक्वेंसी रेंज। तो देखिए इसमें थोड़ा लो में थोड़ा कम हो रहा है, मगर हाई में थोड़ा ज़्यादा हो रहा है। तो इसका पर्टिकुलर जो ये मॉडल बना है, ये हमारा हिसाब से, ये हमारा सजेशन के हिसाब से ये पर्टिकुलर फ्रीक्वेंसी जो मॉडल बना है ये हाई फ्रीक्वेंसी के लिए बना है। तो इसीलिए हम अगर हम होंगे तो ये हमारा स्टूडियो के लिए एक स्पीकर नहीं लेंगे, मतलब इसका साथ पैरेलली और दूसरे एक स्पीकर लगाएंगे, क्योंकि एच एस एट लगाएंगे, क्योंकि ये मिडिल का देखेगा, ये हाई का देखेगा, तो इसको पैरेलली। मगर इत, जिसका पास बजट है ठीक है वो ले सकता है, मगर जिसका पास बजट नहीं है ऐसा टाइप का फ्रीक्वेंसी लेना चाहिए जो पहले हम दिखाया है, जैसे कि ट्वेंटी नाइन थाउजेंड ये वाला, ये वाला प्रीसोनस का है, आप लोग ये ले सकते हो। उसके बाद ये वाला जो है इसका क्या है, ये के आर के, ये भी ठीक है, के आर के भी कोई दिक्कत नहीं है, कोई प्रॉब्लम नहीं है, बहुत अच्छा है। इसका भी रेंज एक बार देख लेना, क्योंकि रेंज अगर देखे लोगे तो कोई प्रॉब्लम नहीं होगा। देखिए इसका रेंज क्या बोला, थर्टी सिक्स बोला है, फोर्टी, बहुत अच्छा, बहुत अच्छा रेंज दिया। देखिए फोर्टी किलो हर्ट्ज लगता नहीं है, थर्टी सिक्स बहुत अच्छा है। तो ये वाला आप लोग ले सकते हो, मगर इसका लगता है हमको एक पीस का प्राइस ये है, ठीक है। अगर पेयर लेना चाहते हो तो जिसमें पिक्चर दिया हुआ है, पेयर का दिया हुआ है, तो पेयर हिसाब से जैसे कि सेल में है, अभी इसको एल एस का है, ये वाला फ्रीक्वेंसी रेंज हम लोग देख लेते हैं। आ, इसका फ्रीक्वेंसी रेंज अच्छा इसमें ही मिलेगा हमको, स्पेसिफिकेशन के अंदर मिलेगा नहीं, अच्छा डिस्क्रिप्शन के अंदर ही मिलेगा। आ, इसमें इसमें तो दिया ही नहीं है, लगता है दिया नहीं है, नहीं तो पढ़ाई करना पड़ेगा, देखना पड़ेगा। आ, दूसरा वाला देखते हैं, ये वाला क्या है, मैकी क्या है, ये देख लेते हैं कितना प्राइस है, ट्वेंटी थाउजेंड प्राइस है। इसका फ्रीक्वेंसी रेंज पहले देख लेते हैं। मेड इन चाइना वाला स्पीकर है, ये भी दिया नहीं है, आ, इसका होना चाहिए था मगर दिया नहीं है। इसका रिव्यू, रिव्यू हो सकता है, रिव्यू एक्चुअली हम रिव्यू देख के उतना लेते नहीं है। देखिए हंड्रेड परसेंट रिव्यू आप लोग ये भी देख लेना, क्योंकि एक, एक बंदा ने लिया है वही हंड्रेड परसेंट रिव्यू दिया है। तो इसका स्पेसिफिकेशन नहीं, हमारा लो फ्रीक्वेंसी और हाई फ्रीक्वेंसी देखना चाहिए। बेसिकली लो और हाई कितना सपोर्ट करता है वही थोड़ा देखना चाहिए। और भी नीचे जाते हैं थर्टीन थाउजेंड ये वाला देख लेते हैं एक बार, एक वो किसका है, प्रीसोनस का है, शायद इसमें मिलेगा फ्रीक्वेंसी रेंज थोड़ा हाई मिलेगा, मतलब नीचे का फ्रीक्वेंसी उतना कम नहीं मिलेगा इसमें। फिफ्टी वाट है और इसमें फ्रीक्वेंसी रेंज देखिए eighty hertz, eighty hertz to twenty thousand, मतलब जितना कम बजट होगा उतना लो फ्रीक्वेंसी कम होगा, जितना हाई बजट होगा उतना लो फ्रीक्वेंसी ज़्यादा होगा, ठीक है। लो फ्रीक्वेंसी रिस्पॉन्स ठीक से नहीं मिलेगा तो mixing mastering के लिए काम करना बहुत मुश्किल बात है। तो यही बोलना चाहिए था, यही हमारा ट्यूटर है जो, जो देखेगा इसका, इसका हिसाब से आप लोग थोड़ा स्पीकर चूज़ करो। ऐसे कंपनी का कोई प्रॉब्लम नहीं है, कंपनी कोई भी कंपनी ले सकते हो, मगर स्टैंडर्ड कंपनी ले लो, कोई दिक्कत नहीं है। जैसे कि प्रीसोनस हो गया, आप लोग एम ऑडियो भी ले सकते हो, मतलब लो बजट के बारे में बोल रहे हैं। और मगर हमारा फेवरेट जो बजट, जो तीनों अलग अलग कंपनी है वो एक है एडम है, एक है जेनेलक है और और एक है डायना ऑडियो। ये तीनों स्पीकर हम बहुत पसंद करते हैं, मगर जिसका पास रेंज है वही लो, जिसका पास रेंज नहीं है, अभी काम करना चालू किया है तो उसके लिए उतना ज़्यादा स्पीकर लेने का ज़रूरत नहीं, मगर आप लोग थोड़ा सा इसका फ्रीक्वेंसी रेंज को देख लेना, ज़रूर देख लेना। थैंक यू दोस्तों, thank you for watching this video. जो लोग हमारा चैनल में नया है please subscribe my channel, share the video link. बाद में दूसरा ट्यूटोरियल लेकर आ रहा है।
कोई भी सपना साकार करने के लिए सबसे जरूरी है सही कोच का होना। चुनिए साउंड नॉलेज को और करें अपने Music Composition का सपना साकार। Download the app now.